तो भाई क्या आल चाल बहुत दिनों से जो वीडियो नहीं आई मेरे खाल से 3-4 दिनों से वीडियो नहीं आई क्योंकि घर में काम चल रहा है किसके वज़े से मैं Facecam वीडियो नहीं बना पा रहा बैदे परसों से मैं फिर से regular Facecam वाली वीडियो बनाँगा सोचा था कि सीधा शुरू करेंगे facecam वीडियो से ही लेकिंग ये वीडियो मुझे बनानी पड़ी इसलिए क्योंकि Amazon और Flipkart पे चल रहे हैं सेल क्योंकि इस सेल में काफी जदा आमें तगड़े discount देखने को मिलते हैं काफी जदा बड़िया उफर चलते हैं और बहुत सारे लोग इसी टाइम पे दसेरा और दिवाले के टाइम पर स्मार्टफोन परचेस करना पसंद करते हैं तो सोचा क्यों ना आपको कुछ स्मार्टफोन सजेस्ट किए जाए तो Amazon पर मैंने कुछ स्मार्टफोन देखे जिन पर काफी बड़िया डील वगरा चल रही है तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं प्रिमियम कैटेगरी के स्मार्टफोन से सबसे पहला स्मार्टफोन है आइफोन 11 तो यह दो साल पहले का स्मार्टफोन आपको पता कि एप्पल के आइफोन कैसे होते है इसमें A13 Bionic आता है 6.1 इंच इसकी LCD डिस्प्ले है इसकी जो प् के लिए आप इसको पर्चेस कर सकते इसी सेल के दोरा दूसरा स्मार्टफोन है Samsung S20 FE तो S20 का यह फैन एडिशन है अगर हम प्राइस की बात करें तो यह पहले 70,000 रुपे का आता था लेकिन फिलाल अभी यह हमें 34,000 रुपे का मिल रहा है HDFC का कार्ड वगरा लगा के तो इ इसमें हमें 6.5 पाइचेस का एप एचेडी प्लस AMOLED डिस्प्ले मिलता है जो की 120 Hz रिप्रेश रिट के साथ आता है स्नाप डाइगन का ट्रिपल एट प्रोसेसर है और 65 वाट का फास्ट चार्जर मिलता है इसकी वैसे देखा जाए तो प्राइस होती है 47,000 लेकिन सेल में ह सामसंग नोड़ 20 तो नोड़ सीरेज के स्मार्पोन परसनली मुझे काफी ज़्यादा पसंद है इसमें जो 6.7 इंचिस का बड़ा डिस्प्ले आता है डायनमेक आमूलेट स्क्रीन है 120 हर्स का रिप्रेश रेट है और 8K वीडियो रेकॉर्ड कर सकता है स्मार्पोन जो की का आप भी बड़िया लगता और इसके फीचर्स सामसंग की फीचर्स आपको पता है फ्लाक्षेप डिवाइस में कैसे आते हैं तो नोड़ सीरेज डेफनेटली काफी ज़्यादा पॉपिलर सीरीज है और यह स्मार्पोन जो है वह 86,000 खाता जब लांच हुआ था लेकिन अभ में होता मेरे पास पैसे होते तो डेफेनेटली मैं इसे पर्चेस करता और अगला स्मार्पोन है वन प्लस का वन प्लस नाइन प्रू 5G इसमें भी 6.7 इंचिस का एमोलेट डिस्प्लेंटी हर्ट्स का स्नैप्टेगन का ट्रिपल लेट प्रोसेसर है 65 वाट का वायर चारज इसमें मिलता और हजल ब élect का केमरा मिलता है इसमें चोकि इसका कैमरा काफी बड़िया और इस बार जोS. योगों को एक एक मेरा सेंट्रियो कार सके तो वी JO समार्पोन हो सकता है और इसमें Snapdragon 870 प्रोसेसर आता है जो कि flagship लेवल का है और इसमें 5G आता है 6.5 इंचिस का AMOLED डिस्पले 120 हर्ट का रिप्रेश रेट है वैसे इसके प्राइज थी 43,000 लेकिन यह offer में हमको मिल रहा है 35,000 का और अगला स्मार्टपोन है Mi 11 X Pro 5G इसमें Snapdragon 888 प्रोसेसर आता है 6.67 इंचिस का AMOLED डिस्पले 120 हर्ट का रिप्रेश रेट है और 108 Megapixel का कैमर आता है इसकी प्राइस थी 48,000 लेकिन अभी यह सेल में हमें मिल रहा है 37,000 का और अगर आपके पास HDFC का कार्ड वगरा है तो 7,000 रुपे का आपको extra discount भी मिलेगा तो काफी तगडी offer है जिन लोगों को शाओमी के स्मार्टपोन पसंद आते है इसको अगला स्मार्टपोन है IQ7 तो यह डेफिनेटली गेमर्स के लिए होने वारा है तो इसमें स्नापडाइगन का 870 प्रोसेशन आता है 66 वर्ट का फास्ट चार्जर है और 6.62 इंचेस का 120 हर्स का AMOLED डिस्प्ले आता है इसमें और 300 हर्स का टच सांप्लिंग रेट देखने को मिलता है इसकी लॉंच प्राइज थी 32,000 लेकिन अभी यह मिल रहा है 27,000 का तो 30,000 के अंदर डेफिनेटली IQ7 वन अव थी बेस्ट स्मार्टपोन अगर हम बात करें गेमिंग की तो तो गेमर्स का चार्जर मिलता है 64 मेगा पिक्सल का ट्रिपल कामरा सेट अप मिलता है और स्नाप्डागन का 760 प्रोसेसर मिलता है जो कि 5G प्रोसेसर जब यह लॉंच हुआ था तो बीस हजार रुपए में लाउंच हुआ था लेकिन अभी एच्ट अपसी का कार्ड वगर अलगा कि का एमुलेट डिस्प्लेए 6.4 एंजिस का सुपर एमुलेट डिस्प्लेए 90 हर्ट का रिफ्रेश रेट और 6000 एमेज की बैटरी 64 मेगा पेक्सल का कोर्ड कैमरा सेटप हीलियो जी एटी प्रोसेसर है तो स्मार्टफोन जो अबर डीसेंस है मतलब ऐसा नहीं की बहुत जादा पाउरफुल प्रोसेसर है या फिर बाकी चीजों में कुछ आगे हाँ सुपर एमुलेट स्क्रीन और 90 हर्ट का रिफ्रेश रेट है डेफिनली काफी बढ़िया बात है 6000 एमेज की बैटरी काफी ज्यादा होती है और इसकी प्राइज जो है वो 17,000 रुपे थी लेकिन अभी यह ओफर में काफी तगड़े प्राइस पर मिल रहा है मतलब 11,000 रुपे के अंदर मिल रहा है यह से का कार्ड कहीं से भी अगर आप जुगार लगा पाए तो बहुत ही बढ़िया हो जाएगा 11,000 रुपे के अंदर आपको यह स्मार्टपोन मिल जाएगा अगला स्मार्पो लेकिन अभी यह आपको मिल रहा है 21,000 का HDFC का कार्ड लगा के तो definitely यह भी बहुत ही बढ़िया ओफर है अगला है फिर से Samsung की तरफ से Samsung M12 यह बजेट में आता है इसमें 6.5 पॉइंट जिसका HD plus TFT डिस्पे आता है लेकिन 90 Hz का refresh rate भी मिलता है और बात करें बैटरी की तो 6000 इ लगा के अगला है Redmi 9A इसमें 6.53 इंचिस का HD plus IPS डिस्पेल आता है 5000 इमेज की बैटरी और Helio G25 प्रोसेसर वैसे यह स्मार्टपोन जो बहुत साड़े 8000 रुपे का आता था लेकिन अभी यह सेल में मिल रहा है 6120 रुपे का तो यह वी डिल काफी बढ़ी है जो लोग सिर्फ बजेट में यानि एंट्री लेवल के सिग्मेंट में कोई फोन देख रहे तो सेल से पहले वहाँ पर आप्शन नहीं था लेकिन यहाँ पर रेडिमी नाइन यह मिलना जो कि काफी तकड़ा स्मार्टपोन है 6000 रुपे के अंदर यह वन आप दी बैस्त स्मार्टपोन हो जात फिलाल इस वीडियो में बस इतना है क्योंकि वीडियो काफी स्दा बढ़ा हो घया है तो यह जादा लंबा नहीं खि かला चाथए वीडियो को झाल झाल